वेलकम एवरीवन, मैं हूं प्रतीक्षा। गाइस आज हम बात करने वाले हैं ऐसे दो भाई बहनों की जो कि आज से पहले एक दूसरे से बात तक भी नहीं करते थे, लेकिन एक मिशन इन दोनों भाई बहनों को एक दूसरे के वापस एक करीब ले आता है। कैसा हो कि जब एक राजा को मैजिक पोशन से बनी कुकीज खिला दी जाए ताकि वो राजा अपने किंगडम को छोड़ दे। तो चलिए फिर बिना प्रतीक्षा कराए आज हम दोनों इन्हीं भाई बहनों के पास चलते हैं जो राजा को अपने किंगडम को वापस दिलाने में मदद करते हैं। मूवी की स्टार्टिंग में हमें गोलू मोलू से किंग को देखते हैं जो कि अपने बर्थडे के लिए बहुत एक्साइटेड था। राजा अपने बर्थडे पे काफी अच्छी अच्छी डिशेस बनवाना चाहता था, इसी के कारण शेफ मेन्यू के लिए काफी सारे डिशेस उनके सामने रख देता है। राजा आज अपनी कुकीज को भी सिलेक्ट करने वाला था। जैसे ही राजा उन कुकीज को खाने वाला था तभी वो कुकीज जिंदा हो जाती है और हर जगह नाचने लग जाती है। ये कुकीज बिस्किट जिस भी चीज को टच करती वो सारी खाने की चीजों में जान आ जाती है। अब एक कुकी बिस्किट नूडल्स के अंदर गिर जाती है, इसी के कारण वो स्पैगेटी एक बड़े से मॉन्स्टर में बदल जाता है जो कि राजा को उड़ा के अपने साथ बाहर ले जाता है। सारे गार्ड्स मिलके मिनिस्टर के पास जाते हैं। वो बताते हैं कि राजा को किडनैप कर लिया गया है। प्राइम मिनिस्टर कहता है कि ये बात किंगडम के अंदर किसी को भी नहीं पता चलनी चाहिए, नहीं तो हर कोई डर जाएगा। गार्ड्स कहते हैं तो फिर आखिर राजा को कौन बचाएगा? तो मिनिस्टर कहता है कि राजा को बचाने के लिए एक सीक्रेट एजेंसी को काम दिया जाएगा। ये Secret Magic Control Agency है जो कि हर मैजिक करने वाले पे ध्यान रखा करते हैं। कोई भी मैजिशियन किसी के साथ गलत काम न कर सके, इसी के कारण इस एजेंसी को बनाया गया था। इस टीम की एक मेंबर जिसका नाम ग्रेटल था वो बहुत ज्यादा ब्रेव लड़की थी। ग्रेटल एक दिन एक मैजिशियन को पकड़ लेती है जिसने कई सारे क्रीचर्स को मैजिक दिखाने के लिए पकड़ रखा था। ग्रेटल उन सारे क्रीचर्स को आजाद करा देती है। जाने से पहले वो सारे क्रीचर्स ग्रेटल को अच्छे अच्छे गिफ्ट्स देके जाते हैं। मिनिस्टर एजेंसी के हेड को कहता है कि किंगडम में जब तक ये बात पता चले उससे पहले हमें किंग को ढूंढना होगा। तीन दिन के बाद राजा का बर्थडे है और हमें उनसे पहले पहले राजा को ढूंढना जरूरी है। मिनिस्टर जाने से पहले एजेंसी के हेड को ये भी कहता है कि क्यों ना हम एक चोर की जैसे सोचे। वहाँ पे खड़े जितने भी लोग थे वो सबसे माहिर चोर को जानते थे जिसका नाम हैंसल था। हैंसल के बारे में बताया जाता है कि उसने बहुत बड़ी बड़ी चोरियां की है, यहाँ तक कि उसने किंग के स्टैचू को भी चुराया था। एजेंसी की हेड पहले इस बात के लिए राजी नहीं थी, लेकिन मिनिस्टर के समझाने पे एजेंसी की हेड भी बात मान जाती है। अब हैंसल को लाने के लिए ग्रेटल को भेजा जाता है। मिनिस्टर असल के अंदर जानता था कि ग्रेटल हैंसल की बहन है, तो उसे इस बात को लेकर काफी ज्यादा शौक लगता है। जिसपे एजेंसी की हेड बताती है कि ग्रेटल ही एक ऐसी लड़की है जो कि अपने काम को सबसे पहले रखती है और वो फैमिली को बीच में नहीं लाती। दूसरी तरफ हम हैंसल को देखते हैं जिसके पास मैजिक की काफी अच्छी अच्छी ट्रिक्स थी। सभी को लगता है कि वो बहुत अच्छा मैजिक करता है, इसी के कारण वो बहुत सारे पैसे भी कमाता है। लेकिन हैंसल दिल का बहुत अच्छा लड़का था, वो गरीबों की मदद किया करता था। एक लेडी एक बच्ची को लेके उसके पास आती है और शो खत्म होने के बाद मिलने वाले पैसे को हैंसल उस लेडी को भी दे देता है। ग्रेटल हैंसल को पकड़ने के लिए यहाँ पे पहुंच चुकी थी। हैंसल अपनी बहन से बचने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन ग्रेटल उसकी बहन थी, इसी इसी के कारण वो उसे ढूंढ के पकड़ भी लेती है। अब एजेंसी आने के बाद एजेंसी की हेड ग्रेटल और हैंसल दोनों को ही प्लान के बारे में बताती है और किंग को वापस लाने के मिशन पे भेजती है। जब ये बात ग्रेटल और हैंसल दोनों को पता चलती है कि एजेंसी ने इन दोनों को साथ काम करने के लिए कहा है तो ये दोनों ही मना कर देते हैं। लेकिन बात बनवाने के लिए एजेंसी की हेड इन दोनों को ही ऑफर देती है। ग्रेटल को बेस्ट ऑफिसर का अवार्ड चाहिए था, वहीं दूसरी तरफ हैंसल को मैजिक करने के लिए लाइसेंस चाहिए था।
अगर ये दोनों ही राजा को ढूंढ के ले आते हैं तो इन दोनों को ही अपने मन मुताबिक चीजें मिल जाएंगी। दोनों को ही ये चीजें चाहिए थी, इसी के कारण दोनों ने मिशन के लिए हाँ कर दिया। मिशन पे जाने से पहले ग्रेटल हैंसल को काफी सारे अच्छे अच्छे गैजेट्स दिखाती है। हैंसल इन चीजों को देख के बहुत एक्साइटेड था। यहाँ पे एक और एजेंट थी जो कि इन गैजेट्स की हेड थी। मिशन पे जाने से पहले वो इन दोनों को ही काफी अच्छे अच्छे गैजेट्स देती है। एक स्पेशल ग्लासेस जिससे कि ये मैजिक को देख सके, एक मैजिक बॉल जो कि दीवार में कहीं पे भी होल्ड कर सकता है, साथ ही एक ऐसा सिरम जो कि अगर आसपास मैजिक रहा तो ग्रीन से रेड में बदल जाएगा। जिसके बाद वो ग्रेटल को एक लिस्ट देती है जहाँ से किंग के लिए खाने का सामान आया था। हैंसल को ये देखते समझ में आ जाता है कि किंग को अगवा करने का काम किसी बेकरी का हो सकता है। इसी के कारण वो ग्रेटल को कहता है कि सबसे पहले शुरुआत हमें वहीं से करनी चाहिए। जिसके बाद हम एलवीरा को देखते हैं। ये असल के अंदर एक मैजिक पोशन बना रही थी। वो अपने पोशन के अंदर कई सारी अलग अलग चीजें डालती है। एलवीरा के साथ में कई सारी ऐसी कुकीज रहती है जो सारी की सारी जिंदा होती है। अब तक यहाँ पे वो मैजिकल नूडल्स जिन्होंने किंग को अगवा किया था वो किंग को लेके एलवीरा के सामने आ जाते हैं। किंग जब पहली बार एलवीरा को देखता है तो उसे पहचान जाता है क्योंकि एलवीरा किंग की खास शेफ थी जो कि पहले कैसल के अंदर ही कुक किया करती थी, लेकिन बाद में किंग को पता चला कि वो तो ब्लैक मैजिक करती है। इसी के कारण किंग ने एलवीरा को काम से निकाल दिया। अब एलवीरा इसी चीज का बदला लेने आई थी। किंग एलवीरा को कहता है कि वो उसे बहुत पैसे देगा, लेकिन एलवीरा को पैसे की जरूरत नहीं थी, बल्कि उसे तो किंग को अपने कंट्रोल में करना था। इसी के कारण वो किंग को मैजिक कुकीज खिलाने लगती है। ग्रेटल और हैंसल उसी बेकरी शॉप में पहुंच जाते हैं जहाँ पे कई सारे कप केक जिंदा थे। ग्रेटल के सामने एक रूम था जिसके अंदर दरवाजा लगा था। वो हैंसल को अपने साथ चलने के लिए कहती है, लेकिन इसी समय हैंसल गलती करता है और कप केक्स के सामने आ जाता है। कप केक्स चिल्लाने लगते हैं। इसी के कारण एक बहुत बड़ा कुकी डॉग उसके सामने आ जाता है। डॉग हैंसल का पीछा करने लगता है। ग्रेटल इस समय उसी सीक्रेट रूम के अंदर थी जहाँ पे हैंसल और डॉग भी आ जाते हैं। ग्रेटल जिस सीढ़ी के ऊपर चढ़ी हुई थी, हैंसल भी उसी सीढ़ी के ऊपर आ जाता है और डॉग इनके पीछे पीछे भागने लगता है। इन सब के भाग दौड़ के चक्कर में कई सारे मैजिक पोशंस नीचे गिर जाते हैं और वहाँ पे बड़े बड़े से कलरफुल धमाके होने लग जाते हैं। बार बार के अंदर जब मैजिक पोशन इन दोनों के ऊपर गिरता है तो ये अलग अलग रूप लेने लगते हैं। आखिर के अंदर जब इनके ऊपर एक पोशन गिरता है तो ये दोनों बच्चों में बदल जाते हैं। हैंसल इन चीजों से बड़ा परेशान था तो ग्रीटल कहती है कि ये वो सिरम है जो कि बाबा यागा ने बनाया है। इन दोनों को लगता है कि शायद सीक्रेट हेडक्वार्टर वाले इनकी मदद करेंगे, लेकिन वहाँ के लोग तो इन दोनों को पहचान ही नहीं पाते और बच्चा समझने के कारण इन दोनों को भेज देते हैं। एजेंसी में जाने की उनकी हर कोशिश नाकाम हो रही थी। अब ग्रेटल को एक आइडिया आता है कि क्यों ना वो खुद बाबा यागा के पास में जाए। हैंसल को बचपन में पता था कि बाबा यागा बच्चों को खा जाती है, जिसके बाद में अब ग्रेटल एक मैजिकल साइकिल ले लेती है और उसकी मदद से बाबा यागा को ढूंढने के लिए निकल जाते हैं। रास्ते में जाते हुए हैंसल हर जगह कुछ सीड्स गिराता जाता है ताकि वापस आते टाइम उन्हें रास्ते के बारे में पता हो। ये दोनों ही अब बाबा यागा के घर तक पहुंच गए थे और बाबा यागा इन्हें बिना पूछे घर के अंदर भी बुला लेती है। साथ ही में खाने के लिए कुछ मैजिकल कुकीज भी देती है। हैंसल तो उन्हें देख के पहचान जाता है कि जरूर इसमें कुछ न कुछ होगा, लेकिन ग्रेटल बिना चेक करे ही इन्हें खा लेती है। उसी समय ग्रेटल अपने मैजिकल ग्लासेस का यूज करती है और उसे भी पता चलता है कि इसमें मैजिक पोशन है। इसी के कारण वो अपने भाई को लेके बाबा यागा को कहती है कि हम दोनों अभी सोने के लिए जा रहे हैं और ये बात आके वो कमरे में हैंसल को भी बता देती है। जिसके बाद में हैंसल बाहर जाता है और अपनी मैजिकल ट्रिक से बाबा यागा को डरा के उनसे मून जैम ले लेता है।
अंदर आने के बाद वो अपनी बहन को भी जगा देता है, लेकिन यागा को तब तक पता चल चुका था कि ये बच्चे आखिर कौन है। वो इन दोनों को पकड़ने के लिए जैसे ही कमरे में जाती है तब तक ये दोनों ही कोई ना कोई प्लान बना के यहाँ से भाग जाते हैं। आगे बढ़ते हुए ये दोनों ही एक बड़े से पेड़ से टकरा जाते हैं और वहीं नीचे गिर जाते हैं। दोनों एक दूसरे के ऊपर गुस्सा करने लगते हैं कि गलती एक दूसरे की है। हैंसल को ग्रेटल की डायरी मिल जाती है जहाँ पे वो पढ़ने लगता है कि कैसे ग्रेटल को बेस्ट एजेंट का अवार्ड चाहिए। दूसरी तरफ एल्वीरा किंग को मैजिकल कुकीज खिलाने की कोशिश करती है, जहाँ वही कपकेक्स आते हैं जो कि उसके सर्वेंट थे। वो आके बताते हैं कि हमारी बेकरी के ऊपर अटैक हुआ है। कपकेक्स के पास में ग्रेटल का एजेंसी बैच भी था जो कि वो एल्वीरा को देते हैं। एल्वीरा उन एजेंसी के लोगों को रोकने के लिए एक बहुत बड़े बॉल को भेजती है। दूसरी तरफ ये जब दोनों भाई बहन आगे बढ़ रहे थे तो एक बहुत बड़ा ऑक्टोपस इन दोनों को ही पकड़ लेता है, ये सोच के कि ये दोनों एल्वीरा के एजेंट्स हैं। ये ऑक्टोपस इन्हें मरमेड क्वीन के पास लेके आता है। रानी इन दोनों को एजेंट समझ के फिशेस में बदलने ही वाली थी कि तभी उस समय क्वीन की बेटी उन्हें रोक लेती है, क्योंकि वो ग्रेटल को उसके गले में पहने हुए लॉकेट से पहचान जाती है। वो क्वीन को बताती है कि ग्रेटल ने ही उसकी जान बचाई थी। वो उन दोनों से माफी मांगती है और बताती है कि वेनिला एक्सट्रैक्ट मरमेड्स बनाती है, लेकिन एल्वीरा के कपकेक्स ने उन्हें चुरा लिया। एल्वीरा उस एक्सट्रैक्ट की मदद से राजा और साथ ही में किंगडम के हर एक इंसान पे अपना कंट्रोल करना चाहती है। हम देखते हैं कि मरमेड क्वीन ने भी एल्वीरा के कई सारे कपकेक्स को यहाँ पे बंदी बना रखा था। ये सभी यहाँ का सिरम चुराते हुए पकड़े गए थे। ग्रेटल और हैंसल को आइडिया आता है कि अगर इन दोनों को छोड़ दिया जाएगा तो ये डायरेक्ट एल्वीरा के पास में पहुंचेंगे। इसी के कारण ये दोनों ही कपकेक्स का पीछा करते हुए एक बहुत सुनसान सी जगह पे पहुंच जाते हैं। एल्वीरा ने जो बड़ा सा बॉल भेजा था वो भी अब इन दोनों के पीछे पड़ जाती है। ये दोनों भाई बहन उस बड़े से बॉल को भी हरा देते हैं। हंसल एक पहाड़ी से नीचे गिरने ही वाला था, लेकिन तभी ग्रेटल ने उसे बचा लिया। तभी इन लोगों के सामने एक ऐसा दरवाजा था जो कि एक मैजिकल वर्ल्ड में इन्हें ले जाता है, जिसके बाद में इनके सामने एक मैजिकल डोर था ताकि अंदर की दुनिया में कोई ना जा सके। अंदर जाने के बाद ये जिंजर ब्रेड के घर पे पहुंच जाते हैं। इन दोनों का पपी बाकी सारे कपकेक्स को परेशान करने लग जाता है। तभी ये दोनों एक ट्रेन में बैठ जाते हैं। ये ट्रेन उस जगह पे जा रही थी जिस बिल्डिंग के अंदर राजा था। फाइनली इन दोनों को ये बात फील हो चुकी थी कि ये दोनों भाई बहन एक बहुत अच्छी टीम है। दोनों ही पुरानी बातें करते करते इमोशनल भी होने लग गए थे। कोई नहीं पकड़ना ले, इसी के कारण ये कपकेक्स की ड्रेस पहन लेते हैं। ये दोनों अब राजा तक पहुंच चुके थे। इन्हें पता चलता है कि एल्वीरा अपने मैजिक पोशन वाले कुकीज राजा को खिला रही है ताकि राजा एल्वीरा को अपना सब कुछ मानने लग जाए। अब तक राजा के ऊपर उस मैजिक पोशन का असर होना शुरू कर देता है। ग्रीटल जब उन्हें साथ चलने के लिए कहती है तो किंग वहाँ से जाने के लिए मना कर देता है। ग्रीटल को पता चलता है कि एल्वीरा पूरे किंगडम के लोगों को ये मैजिकल कुकीज खिलाएगी ताकि सारे लोग उसकी बात माने। जिसके बाद ग्रेटल अब किंग को कहती है कि मैं आपको और बहुत सारे कुकीज दूंगी, इसके लिए आपको मेरे साथ चलना पड़ेगा। लेकिन राजा गलती से हैंसल को पहचान लेता है कि ये तो वही चोर है जिसने मेरे स्टैचू को चुराया था। इसी के कारण वो गार्ड्स को बुलाने लगता है। इस चक्कर के अंदर यहाँ एल्वीरा भी पहुँच जाती है।
गार्ड्स को कह के वो इन दोनों को ही कुकीज रूम के अंदर भेज देती है। एलवीरा अब राजा को लेके किंगडम की तरफ जा चुकी थी। ग्रेटल और हैंसल एक बार फिर से लड़ने लग जाते हैं, जहाँ पे हैंसल अब अपनी सारी बात बताने लगता है। वो बताता है कि बचपन में जब उसके मॉम और डैड गुजर गए थे तो ग्रेटल का ध्यान रखने के लिए उसे चोरी करनी पड़ी ताकि वो ग्रेटल का ध्यान रख सके और उसे अच्छे से बड़ा कर सके। ये बात सुन के ग्रेटल को बहुत बुरा लगता है और वो अपने भाई के गले लग जाती है, जिसके बाद अब ये दोनों एक बहुत बड़े बलून पे जंप करके बाहर आ जाते हैं। ग्रेटल को लगता है कि अगर वो मैजिक पोशन के कुकीज का एंटीडोट बना ले तो शायद वो सबको सही कर सकती है। ये दोनों मिलकर एंटीडोट बना चुके थे और अब एक बिस्किट ड्रैगन की मदद से ये दोनों ही किंगडम की तरफ निकल जाते हैं। एलवीरा ने पूरे किंगडम के अंदर मैजिकल कुकीज को गिरा दिया था, जिसके कारण अब हर कोई एलवीरा की ही गुण गाने लगा था। हैंसल और ग्रेटल यहाँ पे पहुँच गए थे, लेकिन हैंसल अंदर जाता उससे पहले तो गार्ड्स ने उसे पकड़ लिया था। इसी के कारण उसके पास जो अच्छी अच्छी ट्रिक्स थी वो उन्हें दिखाकर सभी लोगों को वहाँ डिस्ट्रैक्ट कर देता है। इतनी ही देर में ग्रेटल किंग के पास जाती है और उन्हें एंटीडोट लगा देती है। अब तक राजा नॉर्मल हो गए थे और उन्हें होश आ जाता है, लेकिन काफी देर हो चुकी थी क्योंकि एलवीरा राजा का क्राउन पहन लेती है। वो सबके ऊपर मैजिक कर चुकी थी। ग्रेटल को लगता है कि वो बाकी की कुकीज के अंदर एंटीडोट डाल देगी, लेकिन इतनी ही देर के अंदर एलवीरा ने हैंसल को पकड़ लिया था। वो ग्रेटल को कहती है कि अगर उसने एंटीडोट का सिरम नहीं दिया तो वो हैंसल को मार देगी और साथ ही में कुकीज के बैटर में डाल देगी। ग्रेटल आज से पहले हमेशा अकेले काम किया करती थी, साथ ही में वो अपनी फैमिली को कभी बीच में नहीं लाती थी, लेकिन आज ये पहली बार था जब उसने अपने काम से पहले अपनी फैमिली को चूज किया। इसी के कारण एंटीडोट का सिरम एलवीरा के गार्ड्स यहाँ से ले जाते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी एलवीरा हैंसल को कुकी डो के बैटर के अंदर फेंक देती है। अब हैंसल को बचाने के लिए ग्रेटल भी उसी में जंप कर जाती है। हैंसल के पास अभी भी कुछ गैजेट्स बचे थे जिसमें एक मैजिकल बॉल था, जिसकी मदद से अब ये दोनों ही ऊपर आ जाते हैं। ग्रेटल जैसे जैसे ऊपर जा रही थी उसी समय उसने एलवीरा के हाथ से एंटीडोट के सिरम को और एलवीरा को दोनों को ही कुकी डो के अंदर गिरा दिया था। और अब वो कुकीज खाने के बाद सारे लोग वापस से होश में आ जाते हैं। राजा अब आके सीधा हैंसल और ग्रेटल को गले से लगा लेता है, क्योंकि इन दोनों ने राजा के साथ में पूरे किंगडम को बचा लिया था। आखिर के अंदर ये दोनों जब एजेंसी पहुंचते हैं तो वहाँ के गैजेट से ये दोनों अपने असली रूप के अंदर आ जाते हैं। ग्रेटल को आखिर के अंदर किंग के थ्रू बेस्ट एजेंट का अवार्ड भी मिलता है, साथ ही में हैंसल को मैजिक करने का लाइसेंस भी मिल जाता है। हैंसल उस लाइसेंस को नहीं लेता है, वो कहता है कि मुझे मैजिक नहीं आता बल्कि मुझे तो सिर्फ ट्रिक्स आती है। एक तरफ ग्रेटल अवार्ड को मिलने के बाद में हर किसी के साथ सेलिब्रेट कर रही थी, वहीं जाते हुए वो अपने भाई को भी देखती है जो कि इस समय बिल्कुल अकेला खड़ा था। इस समय एजेंसी की हेड ग्रेटल को एक नए मिशन के बारे में बताती है, तो ग्रेटल कहती है कि वो अपने पार्टनर के बिना कोई भी मिशन नहीं करेगी। सब लोगों को बड़ी हैरानी होती है कि आखिर ग्रेटल जो कि अकेले काम करती थी उसे कौन सा पार्टनर चाहिए। वो पार्टनर और कोई नहीं बल्कि उसका भाई हैंसल था। और इसी के साथ में गाइस ये शानदार मूवी यहीं पे खत्म हो जाती है। तो आप सभी लोगों को ये मूवी कैसी लगी मुझे जरूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगली मूवी में, तब तक के लिए टाटा।